नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar और मैं हूं आपके साथ विशाल झा। अभी अभी एक बड़ी खबर सामने आ रही है lalu prasad yadav से जुड़ी। दरअसल lalu prasad yadav को कल झारखंड हाईकोर्ट ने दुमका कोषागार मामले में जमानत दे दी थी। ऐसे में बहुत ज़्यादा कयास लगाया जा रहा था कि lalu yadav एक से दो दिन में जो है वो वापस से पटना पधारने वाले हैं, अपने घर पे वापस आने वाले हैं। लेकिन अभी अभी जो खबर हमें मिली है वो ये प्राप्त हुई है कि लालू परिवार ने यह फैसला लिया है कि lalu prasad yadav अभी जो है वो पटना नहीं आएंगे, उनका जो है इलाज दिल्ली में चलता रहेगा। आपको बता दें कि lalu prasad yadav की जो तबीयत थी वो काफ़ी समय से बिगड़ रही थी और लगातार बुरी होते जा रही थी। ऐसे में कई दिनों से वो रांची के रिम्स अस्पताल में भी भर्ती थे। चूंकि उनकी हालत काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गई थी, इसीलिए उन्हें दिल्ली के AIIMS में जो है वो भर्ती कराया गया था। ऐसे में इसके अलावा जो है झारखंड कोर्ट में उनका जो है मामला भी चल रहा था, तो जिसको लेकर के कल जो है उनको दुमका कोषागार मामले में जमानत मिल गई। आपको बता दें कि इससे पहले भी उनको चाईबासा और देवघर मामले में जमानत मिल चुकी थी। ये उनका अंतिम जो है वो मामला था जिसको लेकर के झारखंड हाईकोर्ट में केस चल रहा था, जिसको लेकर के कल उन्हें जमानत मिल गई थी। ऐसे में तमाम समर्थक, RJD के कार्यकर्ता और तमाम लोग जो है ये कयास लगा के बैठे हुए थे कि बहुत जल्द जो है lalu prasad yadav पटना पधारेंगे और जो है वो लोगों से मुलाकात करेंगे और सारे लोगों को जो है वापस से अपना आशीर्वाद देंगे। अभी अभी हमें आधिकारिक पुष्टि से ये पता चला है कि lalu prasad yadav के परिवार ने यह फैसला लिया है कि अभी lalu prasad yadav को वापस पटना नहीं बुलाया जाएगा, दिल्ली के अस्पताल में ही उनका इलाज चलता रहेगा, क्योंकि उनके जो हालत थे वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती थी और पहले भी वो रांची के रिम्स में भर्ती थे। आपको ये भी बता दें कि lalu prasad yadav का दिल्ली के AIIMS में जो है वो इलाज चल रहा है। उनकी जो है किडनी फेलियर और जो है तमाम बॉडी के अलग-अलग पार्ट जो है वो काम करना बंद कर दिए थे। ऐसे में उनका बीपी और शुगर भी बढ़ा हुआ था, तो कुल मिला के उनकी हालत जो थी वो काफ़ी बिगड़ी हुई थी, जिसको लेकर के उन्हें दिल्ली के AIIMS में भर्ती कराया गया था। पहले वो रांची के AIIMS में थे, चूँकि वहाँ पे हालत बहुत ज़्यादा खराब होने लग गई तो कोरोना को देखते हुए उन्हें दिल्ली के AIIMS में भर्ती कराया गया था। ऐसे में कुल मिला के lalu prasad yadav के परिवार द्वारा जो ये जो फैसला लिया गया है वो कहीं ना कहीं lalu prasad yadav के लिए तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी ज़रूरी था, लेकिन उनके समर्थकों को मायूस करने वाला भी फैसला ये हो सकता है, क्योंकि उनके समर्थक जो है वो कल से ही निगाहें टिका के बैठे हुए थे। उनके मन में एक बहुत बड़ी खुशी थी कि अब उनके लीडर राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav वापस पटना आएंगे और अलग-अलग जो है वो समीकरण बना सकते हैं और बिहार की राजनीति में फिर से अपनी गतिविधियों को जो है एक्टिव करेंगे, जिसको लेकर के लालू परिवार ने कहीं ना कहीं रोकथाम लगा दिया है और उन्होंने ये फैसला लिया है कि lalu prasad yadav अब नहीं आएंगे। आपको ये भी बता दें कि बहुत लोगों के द्वारा ये भी कयास लगाया जा रहा था कि lalu prasad yadav के आते ही राजनीतिक गतिविधियों में बहुत ज़्यादा वो एक्टिव होने वाले हैं और ऐसी संभावनाएं भी जताई जा रही थी कि lalu prasad yadav के वापस आने के बाद बिहार के विधानसभा सीटों का जो समीकरण था वो वापस से बदलता और जो तेजस्वी यादव थे वो वापस से सीएम बन सकते थे।
लेकिन अभी इन सभी बातों पे जो है वो रोक लगा दिया गया है, वो रोकथाम लगा दिया गया है। अभी जो है lalu prasad yadav के परिवार ने यह फैसला लिया है कि अभी उनका इलाज दिल्ली में चलता रहेगा और वो अभी फ़िलहाल के लिए पटना अपने घर पे जो है वो नहीं आएंगे। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी खबर साबित हो रही है, एक ऐसी खबर है जो lalu prasad yadav के परिवार के द्वारा एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, लेकिन कहीं ना कहीं समर्थकों को है वो कहीं ना कहीं अफसोस दिलाएगी, कहीं ना कहीं थोड़े से निराशाजनक हो सकेंगे समर्थक। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे Facebook पेज को लाइक और फॉलो करें। इसके साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।